हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने युट्यूब चैनल Medical dost में। तो आज हम इस video में बात करेंगे Good Health Capsule के बारे में, जो कि Ayurvedic medicine है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से भूख बढ़ाने के लिए, दुबले पतले शरीर को मोटा बनाने के लिए किया जाता है। तो आज हम इस video में यही देखेंगे कि इस कैप्सूल को कब, कैसे और कितने समय तक लिया जाता है। Then इस कैप्सूल में कौन-कौन से इंग्रेडिएंट है और साथ ही हम ये भी देखेंगे कि क्या इस कैप्सूल के कारण कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं या नहीं। तो इन सब के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी आज हम इस video में लेंगे। सो video को बिना स्किप के एंड तक देखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको medicine एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। सो दोस्तों, Good Health Capsule ये पूरी तरह से Ayurvedic medicine है जो विश्वास मेडिकेन कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। अगर प्राइस की बात की जाए तो ये 50 कैप्सूल का एक डिब्बा आपको टू थर्टी टू रुपये में आसानी से मिल जाएगा। ये आपको ऑनलाइन भी अवेलेबल है, मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आ, कोई व्यक्ति बहुत ही दुबला पतला है और वो मोटा होना चाहता है या आ, किसी को भी बिल्कुल भी भूख नहीं लगती तो वे लोग इस medicine का आ, को ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको लीवर से संबंधित कोई परेशानी है या खाना डाइजेस्ट करने में कोई प्रॉब्लम है या फिर आप अपने बॉडी को फिट या हेल्दी बनाना चाहते हो तो तब भी आप ऐसी कंडीशन में इस कैप्सूल का सेवन कर सकते हो। इन सब में आप ये कैप्सूल काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। दोस्तों, Good Health Capsule आपके भूख को बढ़ा देती है और साथ ही ये कैप्सूल आपके खून को भी बढ़ा देती है। और अगर आप बहुत ही दुबले पतले हो तो ये आपको मोटा भी बना देगी। इसको, इसका जो डोज है, पूरा डोज लेने के बाद आपको दो महीनों में इसका रिजल्ट मिल जाएगा। साथ ही साथ ये कैप्सूल आपको स्वस्थ और फिट बनाए रखने में भी हेल्प करेंगे। दोस्तों, डोज की बात की जाए, मतलब इस कैप्सूल को कब और कितने समय तक लिया जाता है, तो दोस्तों इस कैप्सूल को शुरुआती दिनों में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद लिया जाता है। दोस्तों, इस कैप्सूल को आपको दो महीनों तक लेना है और इसको एकदम से छोड़ना नहीं है, इसे धीरे-धीरे करके इसका डोज जो है वो कम करना है। मतलब पहले एक महीने तक दिन में दो बार सुबह शाम ये कैप्सूल लेनी है, उसके बाद नेक्स्ट मंथ आपको ये एक ही टाइम लेनी है रात को खाना खाने के बाद। और ध्यान रखें, ये tablet कैप्सूल हमेशा खाना खाने के बाद ही ली जाती है। दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए, वैसे तो कोई खास साइड इफ़ेक्ट दिखता नहीं है क्योंकि ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक दवा है। इसमें अश्वगंधा, ब्राह्मी, द्राक्ष, यष्टमधु यही इंग्रेडिएंट है। सो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। लेकिन अगर आपने एकदम से इस कैप्सूल को लेना छोड़ दिया तो इसके कारण आपका शरीर पहले ही जैसा दुबला पतला ही हो जाएगा। सो इसे एकदम से बिल्कुल भी ना छोड़ें। ध्यान रहे दोस्तों, छोटे बच्चे इस दवा का सेवन ना करें और जिनको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है वे लोग भी इसका सेवन ना करें। और इस medicine के साथ साथ आपको अच्छी एंड हेल्दी डाइट भी लेनी है और साथ ही प्रॉपर वर्कआउट भी करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आपको पहले से ही कोई हेल्थ रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप इस दवा का सेवन ना करें और कोई भी व्यक्ति इस दवा का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर ले, क्योंकि आपके डॉक्टर आपकी हेल्थ को, आपकी मेडिकल कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए आपको बताएंगे कि आपको इसका सेवन करना चाहिए नहीं। सो दोस्तों, इसे लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। तो चलिए दोस्तों, आज के video में बस इतना ही। I hope कि आपको इस video की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये video पसंद आया तो video को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine and health related videos के लिए आप हमारे Medical dost चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।